हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है सभी का आज के इस क्वेश्चन के अंदर। ऐसा कि आप जानते हो कि हम कर रहे हैं प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन की सीरीज़, जेई के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन, और उसके अंदर हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो चल रहा है बेटा क्वाड्रेटिक इक्वेशन। हमारा जो चैप्टर है वो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, उसके अंदर आज हम थर्ड वीडियो लेके आए हैं। तो ये जो क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं जेईई मेन 2019 में आया हुआ है, 10 अप्रैल फर्स्ट शिफ्ट में। क्वेश्चन को रीड कर लेते हैं एक बार। क्या कह रहा है कि if alpha and beta are the roots of the quadratic equation, ये हमें एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है, ठीक है। इसके रूट्स क्या हैं, अल्फा और बीटा हैं। इसके रूट्स क्या हैं, अल्फा और बीटा, और थीटा जो है वो जीरो से पाई बाई टू के बीच में। Then find the value of this expression. अब ये एक्सप्रेशन क्या है उसको थोड़ा देख लेते हैं, जो हमें फाइंड करना है उसको एक्सप्रेशन को देखते हैं। इसमें लिखा हुआ है alpha power twelve plus beta power twelve, और इसके डिवाइड में है बेटा अल्फा पावर माइनस ट्वेल्व। तो इसको मैं लिख रहा हूँ one upon alpha power twelve plus one upon beta power twelve. ये बात आप समझ गए होंगे कि जो ये पावर माइनस ट्वेल्व है इसको मैंने वन के अपॉन में लिख लिया, और राइट साइड में इसके साथ मल्टीप्लाई में क्या है मेरे पास है alpha minus beta power twenty four, ये चीज़ है, ठीक है। तो इसको कैसे सॉर्ट आउट करेंगे अभी देखते हैं। इसको थोड़ा हम ऊपर लेके चलते हैं, है ना। क्या है क्वेश्चन के अंदर कि इसको थोड़ा सॉर्ट आउट करना पड़ेगा, जो हमें एक्सप्रेशन फाइंड करना है उसकी वैल्यू। तो अल्फा की power twelve plus beta power twelve को मैं सेम लिख रहा हूँ। इसका फर्स्ट ब्रैकेट का जो है वो मैं एलसीएम ले रहा हूँ, तो एलसीएम मेरे पास आएगा अल्फा बीटा पावर कितनी, ट्वेल्व। यहाँ से क्या आ जाएगा मेरे पास, beta power twelve plus alpha power twelve, और इस पूरे ब्रैकेट को मैं बंद कर दूंगा। और यहाँ मेरे पास अल्फा माइनस बीटा है, क्या है मेरे पास, अल्फा माइनस बीटा। तो इस अल्फा माइनस बीटा को मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि अल्फा माइनस बीटा की स्क्वायर और उसकी पावर ट्वेल्व, ठीक है ना। अब आप देख पा रहे हैं, थोड़ा सा एक्सप्रेशन देखिए ध्यान से, क्या देख पा रहे हैं कि ये देखो, ये जो वैल्यू है alpha power twelve plus beta power twelve और ये जो वैल्यू है beta power twelve plus alpha power twelve, ये सेम है, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगी और ये जो वैल्यू है ये ऊपर चली जाएगी, ठीक है ना, ये ऊपर चली जाएगी। तो इसको अगर हम इधर लिख लें तो ज़्यादा बेटर है। तो हमारे पास क्या बनेगा, हमारे पास बनेगा alpha beta power twelve divide by ये जो alpha minus beta whole square है, इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं alpha plus beta whole square minus four alpha beta, और उस पूरे की पावर कितनी है, ट्वेल्व है। ये चीज़ है। अब अल्फा बीटा और अल्फा प्लस बीटा की फॉर्म में हमारा आंसर आ गया। अब हमारे पास जो इक्वेशन थी, गिवन इक्वेशन क्या है, गिवन इक्वेशन, गिवन इक्वेशन क्या है हमारे पास, x square plus x sine theta minus two sine theta equal to zero. इसके अंदर हम टेंथ का फॉर्मूला लगाएं कि सम ऑफ the roots क्या होता है भाई, alpha plus beta is equal to minus b, तो ये बन जाएगा alpha plus beta is equal to minus sine theta, और अल्फा इंटू बीटा होता है minus c upon plus c upon a, तो ये बन गया माइनस टू साइन थीटा। आप देख पा रहे हैं कि ये दोनों वैल्यूज़ भाई और बहनों, ये दोनों वैल्यूज़ मैं यहाँ फिट करूँगा, ठीक है ना, इस इस एक्सप्रेशन में मैं फिट करता हूँ। तो इसको थोड़ा सा ऊपर लिखते हैं ताकि हमें कुछ समझ भी आए कि हम क्या लिखना चाहते हैं। यहाँ लिखते हैं इधर लेफ्ट साइड में। तो बेटा अल्फा प्लस बीटा की जगह क्या लिखेंगे, अल्फा इंटू बीटा की जगह मैं लिख पाऊंगा माइनस टू साइन थीटा और इसकी पावर कितनी, ट्वेल्व। ट्वेल्व को तो हम इकट्ठा लिख लेंगे, नीचे वाला ट्वेल्व है ना ये वाला और ये ऊपर वाला ट्वेल्व है, इनको एक साथ लिखते हैं, तो यहाँ नहीं लिखेंगे हम इसको, एक साथ लिखेंगे। और अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू है minus sine theta whole square minus four minus two sine theta. इस पूरे की पावर कितनी है, इस पूरे की पावर है ट्वेल्व। इसको हम आगे कैरी करते हैं, क्या लिख पाएंगे आगे, देखिए आगे क्या लिख पाएंगे, इसको लिखेंगे देखो फोर सॉरी माइनस टू तो प्लस टू हो जाएगा ना, ये तो, तो प्लस टू हो जाएगा क्योंकि पावर ट्वेल्व है, तो इसको तो प्लस टू लिख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ क्या लिख देंगे, एक सेकेंड में थोड़ा रब कर दूँ इसको तो अच्छा लगेगा थोड़ा सा, है ना। ये इसको रब कर देते हैं, इसको भी रब कर देते हैं। हाँ जी, अब देखिए, अब देखिए क्या बनेगा, क्या बना ये मेरे पास, ये जो बना है ये बना है बच्चे टू इन टू की पावर ट्वेल्व इंटू साइन की पावर ट्वेल्व थीटा, ये बना, ठीक है, ये बना ऊपर। और नीचे देखो साइन स्क्वायर है, ये साइन है, तो साइन थीटा कॉमन आ जाएगा यहाँ से, साइन की पावर ट्वेल्व थीटा कॉमन आ जाएगा, अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा साइन थीटा प्लस एट की पावर ट्वेल्व। तो साइन की power twelve theta sine power twelve theta से कैंसिल आउट हो जाएगा, ये हमारा आंसर बच गया two power twelve upon sine theta plus eight power twelve, ठीक है, ये हमारा आंसर है। उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। जिस जिसको नहीं समझ में आया कमेंट करके बता देना, और फिर आपका भी कोई डाउट है तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में सॉर्ट आउट करवाने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद दोस्तों।